इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Lobate GM neo cream केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए। साफ और सूखे हाथों से केवल त्वचा के प्रभावित क्षेत्रों पर दवा की एक पतली परत लगानी चाहिए। अगर यह आपकी आंखों, नाक, मुंह या योनि में चला जाता है तो पानी से कुल्ला करें। आपके लक्षणों में सुधार होने में कई दिनों से लेकर हफ्तों तक का समय लग सकता है, लेकिन आपको इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करते रहना चाहिए। दवा की बेहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए उपचार का कोर्स पूरा किया जाना चाहिए। यदि आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है या बिगड़ जाता है तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। इस दवा के सबसे आम दुष्प्रभाव में आवेदन स्थल पर खुजली, सूखापन, लालिमा और जलन शामिल है। ये आमतौर पर आत्मसीमित होते हैं। गंभीर दुष्प्रभाव दुर्लभ हैं। यदि आपको कोई एलर्जी प्रतिक्रिया, चकत्ते, खुजली, सूजन, सांस की तकलीफ आदि का अनुभव हो तो आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताना जरूरी है कि क्या आप उसी बीमारी या अन्य बीमारियों के लिए कोई अन्य दवा ले रहे हैं या हाल ही में ली है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को उचित सलाह और सावधानी के साथ इस दवा का सेवन करना चाहिए। यदि आप दवा के लिए ज्ञात एलर्जी हैं तो आपको इस दवा का उपयोग करने से बचना चाहिए। आपको अपनी स्थिति के लिए वैकल्पिक दवा निर्धारित करने के बारे में डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। Lobate GM cream के लाभ। त्वचा के संक्रमण का उपचार। Lobate GM neo cream bacteria और कवक जैसे सूक्ष्मजीवों के कारण होने वाले त्वचा के संक्रमण के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाओं का एक संयोजन है। ये संक्रमण पैदा करने वाले सूक्ष्मजीवों के विकास को मारता है और रोकता है, जिससे संक्रमण साफ हो जाता है और लक्षणों से राहत मिलती है। ये खुजली, लालिमा और सूजन जैसे लक्षणों का कारण बनने वाले रसायनों की रिहाई को भी रोकता है। इसलिए ये दवा इन संक्रमणों के कारण होने वाली सूजन से राहत दिलाती है। आपको Lobate GM neo cream का उपयोग निर्धारित समय तक करना चाहिए, भले ही आपके लक्षण गायब हो जाएं, अन्यथा वे वापस आ सकते हैं। आप जिस प्रकार के संक्रमण का इलाज कर रहे हैं, उसके आधार पर इसमें कई सप्ताह लग सकते हैं। आपका संक्रमण पूरी तरह से ठीक हो जाने के बाद भी, लक्षणों को वापस आने से रोकने के लिए आपको इसे कभी-कभी लगाना पड़ सकता है। Lobate GM cream के साइड इफेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। Lobate जीएम के सामान्य दुष्प्रभाव। आवेदन साइट प्रतिक्रियाएं, जलन, जलन, खुजली और लाली। त्वचा का पतला होना। Lobate GM cream का उपयोग कैसे करें? ये दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में इसका इस्तेमाल करें।
उपयोग से पहले दिशाओं के लिए लेबल की जाँच करें। प्रभावित जगह को साफ करके सुखा लें और क्रीम लगाएँ। लगाने के बाद अपने हाथ धोएँ, जब तक कि हाथ प्रभावित क्षेत्र न हो। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।